So hello everyone and welcome back to another video. So जैसा कि मैंने अपनी explaining every balance type वाली वीडियो में कहा था कि मैं और भी टाइप्स के ऊपर इसी तरीके की वीडियो लेके आऊँगा, तो इसलिए आज की इस वीडियो में मैं तुम सभी लोगों को बताने वाला हूँ सभी स्टैमिना टाइप बेस के बारे में, मतलब सीज़न वन से लेकर सीज़न सिक्स में जितने भी तुम्हें main releases stamina type base दिखे हैं उन सभी के बारे में मैं तुम्हें इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो इसलिए हमें बहुत सारे स्टैमिना टाइप बेस के बारे में बात करनी है, तो चलो अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। सो, चलो पहले सीजन वन के स्टैमिना टाइप बेस के बारे में बात कर लेते हैं। एंड पहला स्टैमिना टाइप जो कि हमें सीजन वन में दिखाया गया था उसके बारे में तो शायद तुम्हें भी पता होगा, एंड अगर नहीं पता है तो ये बे है रेजिंग रॉक्टावोर, इसे रंतारो कियामा ओन करता है। सो, अब तुम्हें इस बे के बारे में तो पहले से ही पता होगा, तो चलो अब बात कर लेते हैं अपने दूसरे स्टैमिना टाइप बे के बारे में। एंड ये बे है जेड जॉर्मोंटोर। अब माफ करना अगर मैंने नाम गलत लिया हो तो। तो अब इस बे को ओन करता है जिन आइजावा, एंड ये भी एक ब्लेडर है। एंड ये ना ही कैरेक्टर उतना इंटरेस्टिंग है एंड ना ही इसका बेब्लेड उतना इंटरेस्टिंग है। तो चलो अब बात कर लेते हैं हमारे तीसरे स्टैमिना टाइप बे के बारे में। एंड ये बे है जिलियन ज्यूट्रॉन। अब ज्यूट्रॉन के बारे में भी मुझे तुम्हें कुछ बताने की जरूरत है नहीं, क्योंकि इसका ओनर है जैक है। एंड इसके बारे में एंड इसके बे के बारे में हमें अच्छे से सीजन वन में एक्सप्लेन कर दिया गया था। तो चलो अब अपने चौथे स्टैमिना टाइप बे के बारे में बात कर लेते हैं जो कि हमें सीजन वन में दिखा था। एंड ये बे है हाइपर होरोसूट। अब होरोसूट के बारे में भी मुझे ऐसा कोई बात करने की जरूरत है नहीं, क्योंकि ये उतना इंटरेस्टिंग बे है ही नहीं। इसे होजी नाम का एक ब्लेडर ओन करता है। तो चलो अब बात कर लेते हैं सीजन वन के आखिरी और पांचवें स्टैमिना टाइप बे के बारे में। एंड ये बे है येगर येगड्रिसिल। अब इस बे के बारे में भी हम ज्यादा बात नहीं करेंगे क्योंकि इसके बारे में बात करने के लिए कुछ है ही नहीं, ये उतना एक्साइटिंग बे है ही नहीं। तो अब इसी के साथ हमारी सीजन वन की स्टैमिना टाइप बेस की लिस्ट खत्म होती है। तो चलो अब बात कर लेते हैं सीजन टू के स्टैमिना टाइप बेस के बारे में। सो, जो सीजन टू का पहला स्टैमिना टाइप बे था वो था ब्लेजिंग रैग्नारोक, क्या कह सकते हो ब्रेसिक रॉक्टावोर। एंड इस बे में भी ऐसा कुछ बात करने के लिए है नहीं, बस इसकी लेयर में एक गिमिक है जो कि रियल लाइफ में वर्क तो करता है नहीं, तो उसे बताने का तो कोई मतलब बनता नहीं है। तो चलो अब बात कर लेते हैं हमारे दूसरे स्टैमिना टाइप बे के बारे में। सो अब जो हमारा दूसरा बे है वो है मैक्सिमम गरुड़ा। अब गरुड़ा की लेयर एवोल्यूशन के टाइम पे तो ऐसा लगता था काफी ज्यादा बड़ी है, बट अभी के टाइम पे तुम उसे अगर db बेब्लेड से कंपेयर करोगे तो उसकी लेयर नॉर्मल साइज की लगती है। तो चलो अब बात कर लेते हैं हमारे तीसरे स्टैमिना टाइप बे के बारे में। एंड ये बे है ड्रेन फैफनियर। सो अब ड्रेन फैफनियर को कौन कौन नहीं जानता। फैफनियर एक ऐसा पहला बे था जिसने बर्स्ट सिस्टम में स्पिन स्टील वाला गिमिक लाया था, मतलब इससे पहले और कोई भी ऐसा बे नहीं था जिसने बर्स्ट सिस्टम में स्पिन स्टील वाला गिमिक लाया हो। तो चलो अब बात कर लेते हैं हमारे चौथे स्टेमिना टाइप बे के बारे में एंड ये बे है डीप केओस। अब डीप केओस एक ऐसा बे था जिसमें एक ऐसा लिटरल पार्ट आता है जो कि इतना ज़्यादा कंपेटिटिव है एंड ये पार्ट आज तक डीबी टूर्नामेंट्स में भी यूज़ होता है। मैं बात कर रहा हूँ बेरिंग ड्राइवर के बारे में, बट बेरिंग ड्राइवर की वजह से ही डीप केओस के टीथ काफ़ी ज़्यादा मतलब ढीले रहते हैं, क्योंकि जो बेरिंग ड्राइवर है उसका जो लॉकिंग मैकेनिज्म है, जो उसकी स्प्रिंग है, वो बहुत ज़्यादा लूज रहती है, जिसकी वजह से डीप केओस बार बार बर्स्ट होता रहता है। तो वैसे तो ये बे बर्स्ट सीरीज़ या कहूँ एवोल्यूशन सीरीज़ में उतना अच्छा बे नहीं था क्योंकि ये बर्स्ट ही होता रहता था, बट जो इसका ड्राइवर है वो काफ़ी ज़्यादा कंपिटिटिव है एंड ये आज तक यूज़ होता है। सो, चलो अब बात कर लेते हैं हमारे पांचवें एवोल्यूशन बे के बारे में एंड ये बे है गैलेक्सी ज़्यूट्रॉन। अब भले ही गैलेक्सी ज़्यूट्रॉन हमें beyblade burst evolution के एनिमे में ना दिखाया गया हो, बट टकारा टॉमी ने एटलीस्ट उसका बे तो रिलीज़ किया ही। तो इस बे के बारे में भी हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे, भले ये बे एवोल्यूशन के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा कंपिटिटिव था, बट अब तो ये बिल्कुल ही बेकार हो चुका है, क्योंकि तुम्हें पता ही होगा, ऑब्वियस सी बात है, आगे वाली सीरीज़ बेहतर होती है, तो इसलिए ये बे भी बेकार बन चुका है। तो चलो अब बात कर लेते हैं हमारे सिक्स्थ और आखिरी स्टेमिना टाइप बे के बारे में जो कि हमें सीजन टू में दिखा था एंड ये बे है स्पाइरल ट्रिप्ट्यून। और इस बे के बारे में भी मैं बात नहीं करूंगा, इसमें वेज ड्राइवर मिलता है, बिल्कुल ही बेकार बे है, टीथ भी बहुत ज़्यादा ख़राब है, सबसे हैवीएस्ट फ्रेम यानी कि बम्प फ्रेम होने के बाद भी ये बिल्कुल ही बेकार बे है। तो चलो अब बात कर लेते हैं हम सीजन थ्री के स्टेमिना टाइप बेस के बारे में एंड चलो बात कर लेते हैं हमारे सबसे पहले स्टेमिना टाइप बे के बारे में जो कि है trash Ragnarok. I am sorry, मेरा मतलब था क्रैश रैग्नारॉक। अब इस बे के बारे में भी मैं बात नहीं करूंगा, तुम इसे जस्ट ट्रैप्ट्यून का भाई कह सकते हो। इसकी लेयर में भले ही मेटल लगाओ लेकिन फिर भी ये बेकार बे है। पहले तो इसमें वेज ड्राइवर मिलता है जो कि बहुत ज़्यादा मतलब ऐसे लड़खड़ाता रहता है। लास्ट में जब भी एक बे को स्टैमिना की ज़रूरत सबसे ज़्यादा लास्ट में ही पड़ती है तभी ये ड्राइवर लड़खड़ाने लग जाता है एंड साथ ही साथ इस बे के भी टीथ बहुत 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 ज़्यादा ख़राब है। तो चलो अब बात कर लेते हैं हमारे दूसरे स्टेमिना टाइप बे के बारे में जो कि हमें beyblade burst turbo या कह सकते हो सीजन थ्री में दिखा था एंड ये बे है आर्चर हरक्यूलिस। सो अब जो आर्चर हरक्यूलिस है वो बहुत ज़्यादा कंपिटिटिव बे था एंड काफ़ी ज़्यादा अच्छा बे था। मतलब जो उसका स्टॉक कॉम्बो था वो तुम कह सकते हो कि एक अच्छा स्टेमिना टाइप कॉम्बो था, लेकिन कभी भी इसे उतनी हाइप नहीं मिली जितनी बाकी स्टेमिना टाइप को मिलती है। तो भले ही ये बे को हाइप ना मिली हो बट ये स्टिल काफ़ी ज़्यादा कंपिटिटिव बे था।
तो चलो अब बात कर लेते हैं हमारे तीसरे स्टेमिना टाइप बे के बारे में, जो कि हमें beyblade burst turbo में दिखा था। एंड ये बे है गाइस्ट फैफनियर। अब गाइस्ट फैफनियर के बारे में भी तुम ऑलरेडी जानते होगे, इसका स्पिन स्टील गिमिक एंड बाकी सब। सो इस बारे में भी हम बात नहीं करेंगे। तो चलो अब बात कर लेते हैं हमारे चौथे और आखिरी स्टेमिना टाइप बे के बारे में। एंड ये बे है एयर नाइट। अब एयर नाइट एक काफी अच्छा बे हो सकता था अगर उसके पास एक्सपैंड फ्रेम ना होती, क्योंकि इसमें भी इंटरनल ड्राइवर लगा है जो कि आर्चर हरक्यूलिस में लगा था। सो इसकी वजह से ये काफी अच्छा बे हो सकता था, बट जो एक्सपैंड फ्रेम है उसकी वजह से अगर इसे हल्की सी भी टक्कर लगती है तो ये टेढ़ा होके बार बार खुद ही रुक जाता है, तो इसलिए ये बे भी उतना अच्छा बे नहीं है। तो चलो अब बात कर लेते हैं सीजन फोर के स्टेमिना टाइप बेस के बारे में। सो जो हमारा पहला सीजन फोर का स्टेमिना टाइप बे है, या कहूँ beyblade burst जीटी का जो पहला स्टेमिना टाइप बे है वो है विजार्ड फैफनियर। अब विजार्ड फैफनियर की एक ही खराब बात है कि जो इसके टीथ है वो बहुत ज़्यादा ही खराब है। मतलब भले ही ये स्पिन स्टील कर सकता हो एंड इसके बाकी सारे गिमिक्स के बारे में, लेकिन फिर भी इसके टीथ बहुत ज़्यादा खराब है, जिसकी वजह से ये सबसे ज़्यादा वर्स्ट फैफनियर बन जाता है। सो चलो अब बात कर लेते हैं सीजन फोर के दूसरे और आखिरी स्टेमिना टाइप बे के बारे में। एंड ये बे है हेवन पेगासस। अब हेवन पेगासस में भी सेम यही दिक्कत रहती है कि उसका जो टीथ है वो बहुत ज़्यादा ख़राब है, वो बार बार बर्स्ट ही होता रहता है, तो इसलिए अब हम उसके बारे में भी और बात नहीं करेंगे। तो चलो अब बात कर लेते हैं सीजन फाइव के स्टेमिना टाइप बेस के बारे में। सो अब जो सीजन फाइव का पहला स्टेमिना बे है वो है ग्लाइड रॉक्टावोर। एंड ये भी बेकार बेस की लिस्ट में ही आता है, भले इसमें wheel disco and revolve driver हो, बट इसमें भी सेम यही दिक्कत रहती है जितनी पहले स्टेमिना टाइप बेस के साथ रही है कि इसके टीथ काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, जिसकी वजह से ये बार बार भी बर्स्ट होता रहता है। तो चलो अब बात कर लेते हैं सीजन फाइव के दूसरे और आखिरी स्टेमिना टाइप बे के बारे में। सो अब जो सीजन फाइव का दूसरा और आखिरी स्टेमिना टाइप बे है वो है मिराज फैफनियर। सो अब मिराज फैफनियर एक काफ़ी अच्छा बे रह चुका है सीजन फाइव में, भले ही उसका नथिंग ड्राइवर उतना ज़्यादा कंपिटिटिव ना हो, वैसे तो कंपिटिटिव है, बट जो लास्ट में लाइफ आफ्टर डेथ की बारी आती है तब वो बहुत ज़्यादा बेकार बन जाता है, वो काफ़ी जल्दी ही रुक जाता है। लेकिन अगर नथिंग ड्राइवर को हटा दोगे तो बाकी जो दोनों लेयर है और जो चैसी है वो जो नथिंग ड्राइवर के फ्लॉज है वो उनको संभाल लेते हैं। तो चलो अब बात कर लेते हैं सीजन सिक्स के स्टेमिना टाइप बेस के बारे में। तो चलो अब बात कर लेते हैं सीजन सिक्स या कहूँ beyblade burst db के पहले स्टेमिना टाइप बे के बारे में। एंड जो पहला स्टेमिना टाइप है वो है साइक्लोन रैग्नारॉक। एंड अब अगर मैं बाकी सभी रैग्नारॉक के कंपैरिजन में साइक्लोन रैग्नारॉक को रखूं तो ये काफ़ी अच्छा रैग्नारॉक बन जाता है। इसके टीथ भी उतने ज़्यादा ख़राब नहीं है जितने बाकी रैग्नारॉक के थे। मतलब रैग्नारॉक तो एक बहुत ही ज़्यादा बेकार लिस्ट में डाले जाते थे, कि उसके तो टीथ ही खराब है, लेकिन जो डीबी में जो रैग्नारॉक आया है उसके उतने खराब नहीं है, मतलब बिल्कुल ही तुम उसे ट्रैश में फेंक सकते हो ऐसे नहीं है, थोड़े से नॉर्मल टू एवरेज टाइप के टीथ हैं उसके। एंड जो इसके साथ giga disc and never driver आता है वो भी काफ़ी अच्छे हैं, तो इसलिए ही मैं इसे सबसे अच्छा रैग्नारॉक कहता हूं। तो चलो अब बात कर लेते हैं beyblade burst डीबी के दूसरे एंड आखिरी स्टेमिना टाइप बे के बारे में। एंड ये बे है वैनिश फैफनियर। सो वैनिश फैफनियर भी एक काफ़ी अच्छा बे है। इसका जो पूरा डीबी ब्लेड है वो पूरा का पूरा रबड़ से बना है एंड साथ ही साथ जो टेपर्ड डिस्क है वो भी काफ़ी अच्छी है, बट किक ड्राइवर की बारे में कहूँगा कि ये उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करता है। सो वैनिश फैफनियर के साथ ही मैंने तुम्हें ऑलमोस्ट जितना मुझे पता है सभी स्टेमिना टाइप बेस को एक्सप्लेन कर दिया है। सो, अब अगर वीडियो पसंद आई हो तो यार लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। एंड जल्दी मैं इसी तरीके की और भी वीडियोस लेके आऊँगा बाकी टाइप्स के ऊपर भी, तो इसलिए अगर वो वीडियोस देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। Subscribe now. Thanks for watching.